पिरनपुर घटना के बाद मंगलवार को गाउं से दूर दो लोगों के शव मिलने के बाद प्रसाशन अलरट हो गया है प्रसाशन ने किसी प्रकार की अपरियस्थिती से बचने के लिए याद चाक चौबन व्यवस्था कर रखी है वही शांती विवस्ता की बहाली के लिए 144 धारा लगा दिया गया है बेमेतरा जीले के कोरवई गाउं के पास मंगलवार को सर में चोट लगे दो लोगों के शव बरामत किये गए जिनकी पहचान विशेश समुदाय से संबंध रखने वाले पिता और पूत्री के रूप में की गई है बेमेतरा पुलिस अधिक्षक का कहना है कि शवों को पोस्मॉटम के लिए भेज दिया गया है दोनों की मौत का कारण पोस्मॉटम के बाद ही पता चल पाएगा वही पुलिस ने पेडित परिवार से मुलकाट करने पहुँचे सांसद विजय बगेल भाजपा प्रदेश अध्यक्षर उनसाव वो उनकी 200 समर्थकों को रोग दिया है जिसके बाद पुलिस पर पत्राव हुआ इस पत्राव में एक पत्रकार घायल हो गया फिलहार प्रसाशन ने काव को छावनी के रूप में तबदील कर दिया है साथी धारा 145 लागू कर दिया है और धर्ना प्रदर्शन के लिए पहुँचे लोगों को हिरासत में लिया जा रहा है आपको बता दे कि बीते शनिवार को जड़प में पुवनेश्वर साहु की मौत हो गई थी जिसके बाद यहां का महौल करमा गया है अब भी जो यहां से साजाच लेकर बिदर्शन करके रखा हुआ था उसमें काफी बसकत करने के बाद भी कुछ लोगों ने चले गए थे और पर हम लोगों ने काफी अच्छे से कंट्रोल किया है 144 लागू है उसके बाद भी लोग अभी आग जाने की खटना अन्याम जे रहे था उसमें हम लोगों सतप निग्रानिम रखा हुआ है जो बहार से आज समाजी तत्वा थे उसको नियंतर डखने के लिए जगए जगए बेरिकेटिंग करके उस पर नियंतर करेंगे ये आज जो है मृतक के परजनों से मिलने के लिए कई लोग आने का योजना था जिसमें कई समाज के प्रमुक थे कई राजनीतिक बल के प्रमुक थे इन सब को बता गया है कि चूंकि CRPC 144 सेक्षन लगा हुआ है चोटे ग्रूप में उनको जाने की तर्मिशन दिया जाएगा यदि ज़्यादा लोग है तो बारी-बारी में वो जाके मुल के आ सकते हैं इस तरह की जानकारी कलक्र साब और मैं मीटिंग लेकर सब को दिये गया है सबी जिसमें व्यापारी थे जिसमें व्यापारी संग और सभी समाज के संग अजयक्ष और प्रत्नीजी थे उन्होंने आश्वासन दिया था कि किसी प्रकार का हिंसा नहीं करेंगे शन्तिपूर्ण वो जाकर अपने सांतुना प्रकत करके वापस आएंगे और हमारे दोरा आश्वासन दिया गया है कि किस मार्क से जाना है और चोटे-चोटे ग्रूप में अगर जाएंगे तो बारी-बारे में सब को मिलने की मौका दिया जाएगा न्यू वीडियोज की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें इंडियन न्यूस को और बैल आइकन को दबाएं